बच्चों, आज मैं आपसे कक्षा 12 व्यवसाय अध्ययन के अध्याय सात निर्देशन के अंतर्गत प्रभावी संप्रेषण में बाधाओं पर चर्चा करूँगा। देखिए, दो या दो से अधिक व्यक्तियों के बीच जब विचारों का आदान प्रदान होता है तो कई बार उसमें बाधाएँ उत्पन्न हो जाती है। एक व्यक्ति द्वारा दिया गया संदेश दूसरे व्यक्ति तक सही तरीके से नहीं पहुँच पाता। अब ये किस कारण से ये बाधा आती है, इसके बारे में यहाँ पर हम विस्तार से चर्चा करेंगे। आइए देखते हैं। प्रभावी संप्रेषण में बाधाएँ। प्रबंधकों को संप्रेषण तंत्र के टूटने अथवा बाधाओं के कारण बहुत सारी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। देखिए, एक संगठन में जब सही तरीके से संप्रेषण नहीं होता है, जब प्रबंधकों द्वारा बताए गए संदेश, उनके विचार, उनके आदेश जब अधीनस्थों तक सही तरीके से नहीं पहुँच पाते हैं तो इससे संगठन को बहुत नुकसान होता है और यह संगठन के कार्यों को प्रभावित करता है। ये बाधाएँ प्रभावी संप्रेषण को रोकती हैं और जो ये बाधाएँ होती हैं ये प्रभावी संप्रेषण को रोकने का कार्य करती हैं अथवा कुछ सूचनाओं को आवृत छान देती है। देखिए, यहाँ से इस व्यक्ति द्वारा, इस प्रबंधक द्वारा अपने अधीनस्थ को कोई संदेश प्रदान किया गया, लेकिन इस संदेश को सही तरीके से वहाँ पर पहुँचने से किसी बाधा ने रोक लिया है। अब यह संदेश क्या है, टुकड़ों में वहाँ पहुँचा है, पूरा संदेश नहीं पहुँच पाया, टुकड़ों में पहुँचा है। तो यह जो अधीनस्थ है, हो सकता है उसका कोई दूसरा अर्थ ले ले, हो सकता है उसका गलत अर्थ ले ले, तो इससे संगठन को नुकसान हो सकता है, जिससे सूचना का कुछ भाग अधिकारियों तक नहीं पहुँच पाता अथवा कुछ गलत अर्थ भी निकाले जा सकते हैं, जिसके द्वारा गलतफहमी पैदा हो सकती है। देखिए, जब एक अधीनस्थ अपने अधिकारी को सूचना देता है तो भी वहाँ पर बाधा आ सकती है और हो सकता है जो सूचना दी गई है उसका गलत अर्थ निकाल लिया जाए या उसका कोई अन्य अर्थ ले लिया जाए। इससे क्या होगा, संगठन में बहुत बड़ी समस्या उत्पन्न हो सकती है। देखिए, कई कारणों से बाधाएँ उत्पन्न होती है। आपने अपने दोस्त को फ़ोन किया और बीच-बीच में कोई बाहर से साउंड आ रहा है, आवाज़ आ रही है, तो उससे न तो आप अच्छे तरीके से संप्रेषण कर पा रहे हैं, न ही वह आपकी बात को सुन पा रहा है, तो इससे भी बाधा उत्पन्न हो गई। हो सकता है आपके और उसके मध्य जो बातचीत चल रही है उसमें बार-बार टूट, आवाज़ टूट रही है, इससे भी बाधा उत्पन्न हो सकती है। तो जो बाधाएँ हैं ये प्रभावी संप्रेषण को रोकने का कार्य करती हैं। प्रबंधक के लिए महत्वपूर्ण है कि वह इन बाधाओं को पहचाने और इन्हें दूर करने के उपाय करे। यह हर संगठन में बहुत आवश्यक होता है कि प्रबंधक इन बाधाओं को पहचाने कि ये किस प्रकार की बाधाएँ हैं और इनको किस प्रकार से दूर किया जा सकता है। संप्रेषण की बाधाएँ, देखिए इन्हें हम चार भागों में बांटते हैं। पहला है सांकेतिक संकेतीय बाधा।
देखिए, इसके अंतर्गत क्या होता है, कोई संदेश प्रबंधकों द्वारा दिया गया। अब जो भी संदेश दिया जाता है वो या तो संकेतों के माध्यम से दिया जाएगा, शब्द के रूप में दिया जाएगा या वाक्य के रूप में दिया जाएगा। मान लीजिए प्रबंधकों ने कहा कि बजट बढ़ाया जाता है, एक शाखा का बजट बढ़ाया जाता है, ये उन्होंने क्या है, घोषणा कर दी। उत्पादन शाखा से संबंधित ही है, उन्होंने कहा बजट बढ़ाया जाता है। अब जो कर्मचारी हैं वो कर्मचारी क्या सोचते हैं, बजट बढ़ा है तो इसका मतलब हमारी सैलरी भी बढ़ेगी, जबकि जो बजट बढ़ा है वो किस लिए बढ़ाया गया है, वो मशीन क्रय करने के लिए बढ़ाया गया है। तो यहाँ पर क्या है, इनके द्वारा गलत अर्थ निकाल लिया गया। तो इस प्रकार संकेतीय या सांकेतिक बाधाएं उत्पन्न हो जाती है। देखिए, कई बार अनुवाद करने में भी गलती हो जाती है, तो इससे भी ये बाधाएं उत्पन्न हो जाती हैं। अगला है मनोवैज्ञानिक बाधाएं। देखिए, जब कई बार मन अशांत होता है, कोई व्यक्ति क्रोधित होता है या उसका ध्यान कहीं और होता है, तो वह संदेश को सही तरीके से नहीं सुन पाता। प्रबंधक ने अपने जो अधीनस्थ हैं उनको कोई संदेश प्रसारित किया, लेकिन वह जो अधीनस्थ है वह किसी अन्य कार्य में या किसी अन्य से वार्तालाप में लगा हुआ है। ये दो व्यक्ति आपस में संप्रेषण कर रहे हैं। प्रबंधक ने अपना आदेश जारी किया, लेकिन इस व्यक्ति का कहीं और जगह व्यस्त होने के कारण उसकी बात पर ध्यान नहीं गया। इससे भी जो हमारा संप्रेषण है वो बाधित होता है। देखिए, बात पूरी नहीं हो पाई है और इससे पहले ही अगर किसी ने अर्थ ले लिया हो, मान लीजिए किसी के बात पूरी करने से पहले ही उसका अर्थ निकाल लिया गया हो, तो यह भी मनोवैज्ञानिक बाधाओं में आता है। जब जो अधिकारी है और अधीनस्थ है उनमें अविश्वास हो जाता है तो भी अर्थ सही नहीं निकाला जाता, संप्रेषण सही तरीके से पूरा नहीं हो पाता है। संगठनिक बाधाएं, देखिए संगठन में जो पदानुक्रम होता है उसके कारण भी कई बार बाधाएं उत्पन्न हो जाती है। संगठन में एक जो प्रबंधक हैं और उनके स्तर बहुत अधिक हैं, प्रबंधक फिर अधीनस्थ, उसका अधीनस्थ, उसका अधीनस्थ, उसका अधीनस्थ, तो जो संदेश यहाँ से प्रसारित हो रहा है नीचे की ओर, वह निम्नतम स्तर तक जाने में बहुत अधिक समय ले लेता है। यह भी एक बाधा के रूप में ही माना जाता है। संगठन की जो नीतियाँ होती है, जो नियम होते हैं, अधिनियम होते हैं, उनसे भी कई प्रकार की बाधाएं संप्रेषण में उत्पन्न हो जाती हैं। व्यक्तिगत बाधाएं, देखिए व्यक्तिगत बाधाएं भी संप्रेषण को प्रभावित करती है। जो प्रेषक होता है और जो प्राप्तकर्ता होता है, इनके बीच यदि बाधा उत्पन्न हो जाती है, इनके द्वारा भी कोई बाधा उत्पन्न कर दी जाती है, तो भी उससे संप्रेषण बाधित हो जाता है। और ये कब होता है? जब इनके बीच में क्या हो, विश्वास की कमी हो, यानी अविश्वास हो, प्रोत्साहन नहीं दिया जा रहा हो, तो प्रबंधकों और अधीनस्थों के बीच में जो संप्रेषण है वह बाधित हो जाता है। तो ये जो चार प्रकार हैं ये संप्रेषण की बाधाओं के प्रकार हैं। इनमें हम जितनी भी बाधाएं संप्रेषण में उत्पन्न होती है उनको विभाजित कर सकते हैं। आइए इन्हें विस्तार से देख लेते हैं। पहला है सांकेतिक संकेतीय बाधाएं। संकेत भाषा की वह शाखा है जो शब्दों तथा वाक्यों के अर्थ से संबंध रखती है। देखिए, यह शब्दों और वाक्यों के अर्थ से संबंध रखती है। संचार की संकेतीय बाधाएं उन समस्याओं तथा बाधाओं से संबंधित है जो संदेश की एनकोडिंग तथा डिकोडिंग करने की प्रक्रिया में उन्हें शब्दों अथवा संकेतों में परिवर्तित करते समय आती है। देखिए, जब हमने संकेतों को एनकोडिंग किया, यानी जो भी मैसेज था उस मैसेज को माध्यम से भेजने पर हमने उससे पहले एनकोडिंग का काम किया था, यानी उसे किसी शब्द के रूप में, किसी चित्र के रूप में, किसी ग्राफ के रूप में, किसी सारणी के रूप में उसे बदला था। तो इस एनकोडिंग के समय मान लीजिए कोई व्यवधान आ गया हो, हमने जो भी एनकोडिंग की है वह सही तरीके से नहीं हुई हो, या फिर माध्यम से जाकर जब इसकी डिकोडिंग की गई डिकोडिंग की गई तो सही तरीके से डिकोडिंग नहीं की गई है। जो ग्राफ या जो चित्र हमने प्रस्तुत किया था उसका जो अर्थ हम बताना चाह रहे थे वह सामने वाले ने सही अर्थ ग्रहण नहीं किया है, उसे डिकोड सही तरीके से नहीं किया है, तो भी जो संप्रेषण है वो बाधित हो जाता है। ऐसी बाधाएं गलत शब्दों के प्रयोग के कारण, त्रुटिपूर्ण रूपांतरण, भिन्न अर्थ निकालने इत्यादि के कारण उत्पन्न होती है। और जो सांकेतिक बाधाएं हैं ये क्यों उत्पन्न होती है? देखिए, गलत शब्दों के प्रयोग के कारण। गलत शब्द का प्रयोग कर लिया गया है संप्रेषण करने के दौरान तो भी बाधा उत्पन्न हो जाती है। साथ ही साथ त्रुटिपूर्ण रूपांतरण, यानी जो संप्रेषण किया गया है संदेश, उस संप्रेषण का गलत अर्थ, त्रुटिपूर्ण अर्थ ले लिया गया है, उसका गलत रूपांतरण कर दिया गया है, तो भी यहाँ पर बाधा उत्पन्न हो जाती है। भिन्न अर्थ निकालने के कारण भी ये बाधाएं उत्पन्न होती है। अब कुछ बिंदुओं के आधार पर इन्हें देखते हैं। पहला बिंदु है संदेश की अनुपयुक्त अभिव्यक्ति। संदेश की अनुपयुक्त अभिव्यक्ति अपर्याप्त शब्द भंडार के कारण, गलत शब्द प्रयोग से, आवश्यक शब्दों के प्रयोग न करने के कारण इत्यादि से हो सकते हैं। देखिए, हमने कोई संप्रेषण किया और उसके लिए उपयुक्त शब्दों का चुनाव नहीं किया, तो ऐसे में क्या होगा, जो संप्रेषण है वो बाधित हो जाएगा, उसमें व्यवधान हो जाएगा। आप अपने दोस्त से संप्रेषण कर रहे हैं और आपने कुछ शब्द तो सही उच्चारित कर दिए हैं और कुछ शब्द जो हैं वो उस बात से संबंधित नहीं है जो कि आप करना चाह रहे हैं, तो ऐसे में जो संप्रेषण आप करना चाहते हैं उसमें बाधा उत्पन्न हो जाती है। गलत शब्द प्रयोग से आवश्यक शब्दों के प्रयोग न करने के कारण बाधा उत्पन्न हो जाती है। तो देखिए, यह भी संप्रेषण को बाधित करने वाला कारक है। विभिन्न अर्थों सहित संकेतक। देखिए, कई बार बार जब संप्रेषण किया जाता है तो द्विअर्थीय द्विअर्थीय जो शब्द होते हैं उनका प्रयोग कर लिया जाता है। यानी ऐसे शब्द जिनके दो अर्थ निकलते हैं, आप किसी अन्य अर्थ में उस शब्द का प्रयोग करना चाहते हैं लेकिन सामने वाले ने उसका कोई अन्य अर्थ ले लिया है तो भी संप्रेषण बाधित हो जाता है। एक शब्द के बहुत से अर्थ हो सकते हैं, प्राप्तकर्ता को शब्द के उसी अर्थ को समझना है जो प्रेषक उसे समझाना चाहता है। देखिए, प्रेषक जिस अर्थ में उस शब्द को बताना चाहता है, प्राप्तकर्ता को उसी अर्थ में उसे ग्रहण करना चाहिए, लेकिन यदि वह दूसरा अर्थ ग्रहण कर लेता है उसका, तो वह संप्रेषण को बाधा पहुंचाने वाला काम होता है। त्रुटिपूर्ण रूपांतर या अनुवाद, यदि अनुवादक दोनों ही भाषाएं जिसमें संदेश दिया गया है और जिसमें संदेश को बदलना है, दोनों का ज्ञाता नहीं है, दोनों के बारे में जानकारी नहीं रखता है, तो भी संदेश क्या है, बाधित हो जाता है, संप्रेषण में बाधा उत्पन्न हो जाती है। यदि अनुवादक दोनों ही भाषाओं, मूल भाषा व अनुवादित भाषा में पारंगत नहीं है तो संप्रेषण को अन्य अर्थ देने के कारण अनुवाद में गलतियां हो सकती है। देखिए, आपने देखा होगा जब भी कोई नेता विदेश में जाता है तो उसके साथ एक अनुवादक होता है। जैसे भारत के प्रधानमंत्री द्वारा रूस की यात्रा की गई तो उनके साथ एक अनुवादक होगा जो उनकी भाषा को रूसी भाषा में ट्रांसलेट करेगा और जो रूस के राष्ट्रपति या प्रधानमंत्री द्वारा जो भाषा बोली जाएगी उसे हिंदी या अंग्रेजी में ट्रांसलेट करता है। यदि जो अनुवादक हैं, जो वह अनुवादक है वह रूस की भाषा नहीं जानता है तो ऐसी स्थिति में उसके द्वारा बहुत सारी गलतियां कर दी जाएगी और इसका परिणाम बहुत ही भयानक होगा। तो अनुवादक द्वारा दोनों ही भाषाओं में पारंगत न होना भी एक बहुत बड़ी बाधा हो सकती है। अस्पष्ट संकल्पनाएं, देखिए कई बार जो पूर्व धारणा होती है किसी बात को लेकर वह भी संप्रेषण को बाधित कर देती है। कुछ संप्रेषणों की विभिन्न संकल्पनाएं भिन्न व्याख्याओं के कारण हो सकती है। देखिए, कई बार कई धारणाएं एक संप्रेषण के बारे में सुनने वाला लगा लेता है और यह होता है उसकी अलग-अलग व्याख्याओं के कारण। एक जो संप्रेषण हो रहा है संदेश, उसके बारे में अलग व्यक्ति की अलग राय होती है, अलग व्यक्ति की अलग राय होती है। अब यह सुनने वाले पर निर्भर करता है कि वह किसकी राय को सही मानकर चलता है, और मान लीजिए उसके द्वारा गलत राय को चुना जाता है तो इससे जो संदेश संप्रेषित किया गया है उसका गलत अर्थ उसके द्वारा ग्रहण कर लिया जाएगा, इससे भी बाधा उत्पन्न होती है। तकनीकी विशिष्ट शब्दावली, देखिए कई बार जो तकनीकी विशेषज्ञ होते हैं, विशेषज्ञ होते हैं अपने विषय के, वो तकनीकी शब्दों पर बहुत जोर देते हैं, टेक्निकल शब्दों का बहुत प्रयोग करते हैं। जैसे आपके सामने यदि अदत्त राशि का प्रयोग कर दिया गया, चूंकि आप कॉमर्स के स्टूडेंट हैं, अदत्त राशि के बारे में आपके सामने बिल्कुल स्पष्ट है कि अदत्त राशि क्या होती है, जो राशि चुकाई नहीं गई है, तो यह अदत्त राशि होती है। लेकिन जो इसके बारे में नहीं जानता, जो इस शब्द के अर्थ को नहीं जानता, वह इसका क्या अर्थ लेगा? तो यह भी एक संप्रेषण में बाधा के रूप में उत्पन्न होता है। विशेषज्ञ तकनीकी शब्दों का अत्यधिक प्रयोग करते हैं तो व्यक्ति जो विशेषज्ञ नहीं होते वे बहुत से ऐसे शब्दों का वास्तविक अर्थ नहीं समझ पाते, वे उस शब्द का अर्थ ग्रहण नहीं कर पाते और यह भी संप्रेषण में बाधा के रूप में देखा जाता है। शारीरिक भाषा तथा हाव भाव की अभिव्यक्ति की डिकोडिंग, प्रेषक के शरीर के हाव भाव तथा संकेत संदेश में तालमेल न हो तो संप्रेषण का गलत अर्थ निकाला जा सकता है। देखिए इसका उदाहरण दिया था हमने, हम कह रहे हैं कि दो लाना, दो कप चाय लाना, और हाथ को मना भी कर रहे हैं, या हम हाँ भरने के रूप में बात करें और गर्दन से नहीं का चिन्ह प्रदर्शित करें तो क्या होगा, जो सामने वाला व्यक्ति है वह हमारे हाव भाव से गलत अर्थ ग्रहण कर लेगा। तो यहाँ पर यही लिखा है, प्रेषक के शरीर के हाव भाव और संकेत संदेश से तालमेल न खाएं न हो तो संप्रेषण बाधित हो जाता है। यानी हम कहना कुछ और चाह रहे हैं और हमारे हाव भाव कुछ और हैं तो संप्रेषण क्या होगा, बाधित होगा। अगला है मनोवैज्ञानिक बाधाएं। देखिए भावात्मक अथवा मनोवैज्ञानिक कारक संप्रेषकों की बाधाओं के रूप में कार्य करते हैं। भावात्मक भावनाएं क्या है हमारी, और साथ ही मनोवैज्ञानिक कारक हमारी मन स्थिति क्या है, यह भी संप्रेषण में बाधा उत्पन्न करती है। हमारा ध्यान कहीं और है और कोई अन्य व्यक्ति संदेश हमें प्रदान कर रहा है तो हम उसके संदेश पर ध्यान नहीं देंगे, इससे संदेश क्या होगा, संप्रेषण क्या होगा, बाधित हो जाएगा। प्रेषक तथा संदेश प्राप्तकर्ता दोनों की ही मानसिक स्थिति, मन स्थिति प्रभावी संप्रेषण में प्रदर्शित होती है। एक व्यक्ति ने कोई संदेश प्रदान किया है और दूसरा व्यक्ति कहीं और जगह खोया हुआ है, किसी और बात में उसका ध्यान कहीं और है, तो इससे क्या होगा, जो ये संदेश प्राप्त हो रहा है यह उस तक सही तरीके से पहुंचने के बाद भी समझ में नहीं आ रहा, वह इसकी ओर ध्यान ही नहीं दे रहा है, तो यह क्या हो गया, मनोवैज्ञानिक कारक हो गया संप्रेषण में बाधा के रूप में।
असामयिक मूल्यांकन, देखिए कुछ स्थितियों में लोग संदेश के अर्थ का मूल्यांकन संदेश पूर्ण होने से पहले ही कर लेते हैं। पूरी बात नहीं कही गई, उससे पहले ही उसका अर्थ प्राप्त कर लिया, तो यह क्या होगा, संदेश बाधित होगा। संदेश पूरा सुनना चाहिए तभी उस संदेश का महत्व रहता है। आपने आधे अधूरे संदेश को सुनकर ही उसका कोई अर्थ निकाल लिया है तो यह संप्रेषण में बाधा के रूप में देखा जाता है। इस प्रकार का कालपूर्व मूल्यांकन पूर्व कल्पित धारणाओं अथवा पक्षपात जो संप्रेषण के विरुद्ध होता है। देखिए, पहले से ही हमने कल्पना कर ली कि सामने वाला क्या कहना चाहता है, उसने अभी तो वाक्य शुरू ही किया था और उसकी बात का हमने अर्थ निकाल लिया है, तो यह गलत होगा, यह संप्रेषण को बाधित करने के जैसे होगा। तो असामयिक मूल्यांकन करना यानी पूरी बात सुनने से पहले ही उसका अर्थ निकाल लेना भी संप्रेषण में बाधा डालता है। सावधानी का अभाव या ध्यान न होना, संदेश प्राप्तकर्ता का दिमाग यदि कहीं और ध्यानमग्न हो तो संदेश को ध्यानपूर्वक न सुनना एक मुख्य मनोवैज्ञानिक बाधा के रूप में कार्य करता है। देखिए, ध्यान कहीं और है और संदेश दिया जा रहा है, दिया जा रहा है, तो भी यह संप्रेषण में बाधा डालता है। आपकी कक्षा में मैडम आई, आपका ध्यान कहीं और है, अब उन्होंने पूरा चैप्टर जो भी कालांश में पढ़ाना था वो पढ़ा दिया, लेकिन चूंकि आपका ध्यान तो अपने घर पर है, टीवी देखने के अंदर की शाम की योजना आप बना रहे हैं, मुझे ये करना है, मुझे ये करना है, शाम को जाकर ये धारावाहिक देखना है, तो क्या होगा, उनके द्वारा जो भी अध्यापन करवाया गया है वह आपकी समझ में नहीं आएगा। तो यह क्या है, संप्रेषण में बाधा ही है। संप्रेषण के प्रसारण में लोप, क्षय तथा अपर्याप्त प्रतिधारण। जब संप्रेषण विभिन्न स्तरों से प्रसारित होता है तो संदेश के प्रसारण का परिणाम संदेश का क्षय अथवा अशुद्ध सूचना के रूप में प्रतिफलित होता है। यह अधिकतर मौखिक संप्रेषण में पाया जाता है। देखिए, जब मौखिक संप्रेषण किया जाता है और एक से होते हुए दूसरे, तीसरे और कई लोगों से होते हुए, कई माध्यमों से होते हुए संदेश प्राप्तकर्ता तक पहुंचता है तो उसके अंदर कई बातों का लोप हो जाता है, कई बातों का क्षय हो जाता है और कई नई बातें उसमें जुड़ भी जाती है। जैसे एक व्यक्ति ने यहाँ से संदेश प्रारंभ किया, आपको संदेश दिया, आपने वही बात किसी अन्य को कही, वह बात किसी अन्य को कही गई, वह किसी अन्य को कही गई, तो क्या होगा, कुछ बातें ये छोड़ देगा, भूल जाएगा, और कुछ बात इसने जोड़ दी, तो क्या होगा, अंत तक पहुंचते पहुंचते वह संदेश जो है वह क्या हो जाएगा, बाधित हो जाएगा, उसमें कई चीज़ें जुड़ जाएंगी और कई चीज़ें हट जाएगी। आप जानते हैं ना कि नमक मिर्च डालकर कहना, तो वही बात यहाँ होगी। कुछ लोगों ने अपने मन की बात उसमें जोड़ दी है, जबकि कथन कुछ और था और अंत तक पहुँचते पहुँचते वह कथन क्या हो गया है, विकृत हो गया है और उसका गलत अर्थ निकाल लिया जाता है। इससे भी संप्रेषण बाधित होता है। आगे है अविश्वास। देखिए, संदेश देने वाले और संदेश प्राप्तकर्ता में यदि आपस में विश्वास नहीं है, दोनों एक दूसरे की बात पर भरोसा नहीं करते हैं, तो क्या होगा, उनके बीच में सही संदेश प्रसारित होने पर भी उसका वे गलत अर्थ ही निकालेंगे। तो यह भी एक बाधा है। संप्रेषक तथा संदेश प्राप्तकर्ता के मध्य अविश्वास एक बाधक के रूप में कार्य करता है। यदि दोनों में विश्वास नहीं है तो वे एक दूसरे के संदेश को उसके मूल अर्थों में नहीं समझ पाएंगे। सही संदेश देने पर भी उसका सही अर्थ वे ग्रहण नहीं कर पाएंगे। यह भी एक बाधा है। अगला है संगठनिक बाधाएं। देखिए, संगठनों में भी कई प्रकार की बाधाएं होती है। जो संगठनों की नीति होती है, संगठनों की संरचना होती है, नियम अधिनियम होते हैं, ये भी कई बार संप्रेषण में बाधा डालते हैं। वे कारक जो संगठनिक संरचना, आधारिक संबंधों, नियम तथा अधिनियम इत्यादि से संबंधित हैं, कभी-कभी प्रभावी संप्रेषण में बाधाओं के रूप में कार्य करते हैं। ये भी प्रभावी संप्रेषण को बाधित करने का कार्य करते हैं। ये कौन-कौन से हैं? पहला है संगठनिक नीति। देखिए, संगठनिक नीति के कारण यदि संप्रेषण के स्वतंत्र प्रवाह में रुकावट आती है तो उससे भी संप्रेषण बाधित होता है। संगठनिक नीति सुव्यक्त अथवा अंतर्निहित संप्रेषण के स्वतंत्र प्रवाह में सहायक नहीं होते तो ये संप्रेषण की प्रभावशीलता में बाधा पहुंचाते हैं। जो संगठनिक नीति है, यदि वह सुव्यक्त और अंतर्निहित संप्रेषण के स्वतंत्र प्रवाह में सहायक सिद्ध नहीं होती है, वह उसमें सहायक नहीं है, तो इससे संप्रेषण बाधित हो जाता है। नियम तथा अधिनियम। देखिए, कई संगठनों में सख्त नियम होते हैं और वहाँ जो प्रक्रियाएं अपनाई जाती है वे भी संप्रेषण में रुकावट का कार्य करती है। सख्त नियम तथा बोझिल प्रक्रियाएं संप्रेषण में बाधक हो सकती हैं। एक संगठन में जो संदेश प्रवाह की जो बोझिल प्रक्रियाएं होती हैं उससे भी क्या होता है, संदेश प्रभावित हो सकता है। संदेश पहुंचने में बहुत अधिक समय लग गया क्योंकि वहाँ जो नियम बने हुए थे उन नियमों का पालन किया जा रहा था। वो संदेश इस व्यक्ति से होता हुआ यहाँ पहुँचा, इसके द्वारा प्रक्रिया में लगाया गया और उसके बाद यहाँ पहुँचा, यहाँ से यहाँ पहुँचा। इस प्रक्रिया में काफ़ी अधिक देरी हो गई, जबकि वह संदेश तुरंत इस व्यक्ति तक पहुँचना था। तो जो ये प्रक्रिया होती है, सख्त नियम होते हैं, इससे भी क्या होते हैं, संप्रेषण बाधित हो जाता है। पदवी या पद, अधिकारी की पदवी उसके तथा उसके अधीनस्थों के मध्य मनोवैज्ञानिक दूरी उत्पन्न कर सकती है। एक जो अधीनस्थ है वह अपने अधिकारी से संप्रेषण नहीं कर पाता डर के कारण से। वह उससे डरता है, उसके पद के प्रभाव के कारण वह डरता है और कई बार समय पर संदेश प्रसारित नहीं कर पाता, उस तक नहीं पहुंचा पाता। तो यह भी संप्रेषण में बाधा के रूप में होता है। संगठन की संरचना में जटिलता। किसी संगठन में, संस्था में जहां प्रबंधक स्तरों की संख्या अधिक है, संप्रेषण में विलंब होता है तथा उसमें विकार भी आ सकता है, क्योंकि सूचनाएं विभिन्न स्तरों से जितनी बार होकर गुजरती है उतना ही उसका क्षय होता है। देखिए, कई बार संदेश जो संगठनिक स्तर हैं इसके कारण भी बाधित हो जाते हैं। प्रबंधक हैं, प्रबंधक ने अपने अधीनस्थ को दिया संदेश, वहाँ से नीचे पहुँचा, वहाँ से विभाग में पहुँचा, विभाग से इस प्रकार से होते हुए जो अधीनस्थ तक जब संदेश पहुँचता है तो कई स्तरों तक, कई अधिकारियों के बीच से होकर वह संदेश पहुँचता है। जो मुख्य कार्यालय से निकला है वह किसी राज्य के, किसी जिले के छोटे कार्यालय तक पहुँचते पहुँचते कई स्तरों से होकर गुजरता है। इससे संदेश के बाधित होने, उस संदेश के क्षय होने का खतरा बना रहता है और यह भी संप्रेषण में बाधा के रूप में ही होता है। संगठनिक सुविधाएं, यदि संप्रेषण के लिए निर्बाध, स्पष्ट तथा समय पर सुविधाएं न उपलब्ध हो तो प्रभावी संप्रेषण में बाधा आती है। यदि सही समय पर संप्रेषण न किया जाए, कोई बाधा उत्पन्न हो जाए तो उससे भी क्या होता है, संप्रेषण बाधित होता है। व्यक्तिगत बाधाएं, देखिए व्यक्तिगत बाधाएं कौन सी होती है, जो संदेश देने वाले और संदेश प्राप्तकर्ता दोनों के कारण से उत्पन्न होती है, इनके व्यक्तिगत रूप से वे उत्पन्न की जाती हैं। प्रेषक तथा संदेश प्राप्तकर्ता दोनों के व्यक्तिगत कारक भी प्रभावी संप्रेषण पर असर डाल सकते हैं। एक व्यक्ति है, उसको आप मौखिक रूप से कोई संदेश दे रहे हैं लेकिन उसको सुनने में परेशानी है तो वह आपका अर्थ ग्रहण नहीं कर पाएगा, वह उसका उसको समझ ही नहीं पाएगा, तो इससे भी क्या होगा, संप्रेषण बाधित हो जाएगा। उसका ध्यान कहीं और है तो भी संप्रेषण बाधित हो जाएगा। तो यहाँ पर जो व्यक्ति होता है प्रेषक और संदेश प्राप्तकर्ता, इन दोनों के व्यक्तिगत कारकों से भी संप्रेषण प्रभावित होता है। व्यक्तिगत बाधाएं निम्न हैं। सत्ता के सामने चुनौती का भय। देखिए, कई बार प्रबंधक कई ऐसी सूचनाओं को प्रसारित नहीं करता जिससे उन्हें अपनी सत्ता के क्षय होने का खतरा उत्पन्न होने का भय रहता है, तो वे कई सूचनाओं को रोक लेते हैं, यह भी संप्रेषण में बाधा होती है। कोई विशेष सूचना या संप्रेषण उसकी सत्ता को प्रतिकूल रूप से प्रभावित कर सकती है तो अधिकारी उस संप्रेषण को रोक सकता है या प्रतिबंध लगा सकता है। यदि अधिकारी को ये लगता है यह सूचना यदि फैली तो उसका उसे खतरा उठाना पड़ सकता है, तो वह उस सूचना को दबा लेता है, उसको फैलने नहीं देता, तो इससे भी संप्रेषण बाधित होता है।
अधिकारी का अपने अधीनस्थों में विश्वास का अभाव। यदि अधिकारी अपने अधीनस्थों के ऊपर विश्वास नहीं करता, वह उनकी कुशलता पर विश्वास नहीं करता, वह उनकी क्षमता पर विश्वास नहीं करता, तो भी वह उन्हें संदेश प्रसारित करने से बचना चाहता है। इससे भी संप्रेषण बाधित होता है। अधिकारी अधीनस्थों की कुशलता में विश्वास नहीं करता या वह आश्वस्त नहीं होता तो वे उनके विचार तथा सुझाव नहीं लेता। देखिए, वह अपने कर्मचारियों के कुशलता को नहीं जानता है कि वे कुशल हैं या नहीं हैं, इसके बारे में वह अनभिज्ञ हैं। वह पूर्ण रूप से आश्वस्त नहीं है कि वे सही राय दे सकते हैं या नहीं दे सकते, या उसके द्वारा दिए गए संदेश को सही अर्थों में समझ सकेंगे या नहीं समझ सकेंगे, तो वह संप्रेषण को प्रभावित कर सकता है। तो यह भी संप्रेषण के सामने एक बाधा के रूप में होती है कि जो अधिकारी है वह अपने अधीनस्थों पर विश्वास करता है या नहीं करता, वह उनके प्रति आश्वस्त है या नहीं, इससे संप्रेषण बाधित होता है। संप्रेषण में अनिच्छा। कभी-कभी कर्मचारी अधीनस्थ अपने अधिकारियों से संप्रेषण के लिए मानसिक रूप से तैयार नहीं होते, यदि उन्हें यह लगता है कि यह उनके हितों को प्रतिकूल रूप से प्रभावित करेगी। देखिए, जब अधीनस्थ ये सोचता है कि अधिकारी से वह बात करेगा तो उसका नुकसान हो सकता है, तो वह सही तरीके से संप्रेषण नहीं करता है और इससे भी संप्रेषण में बाधा उत्पन्न होती है। कई अधीनस्थ नहीं चाहते कि वे अधिकारी के पास जाकर कोई वार्तालाप करें, कोई सूचना प्रदान करें, उनसे वाद विवाद करें, तो इससे बचने के लिए वे संप्रेषण नहीं करते हैं। उपयुक्त प्रोत्साहनों का अभाव। यदि संप्रेषण के लिए कोई अभिप्रेरणा अथवा प्रोत्साहन न हो तो कर्मचारी संप्रेषण के लिए पहल नहीं करेंगे। देखिए, जब एक अधीनस्थ को कोई भी प्रोत्साहन नहीं मिलता है, अच्छा कार्य करने पर, अच्छी राय देने पर, अच्छा सुझाव देने पर उसे किसी भी प्रकार का प्रोत्साहन नहीं मिलता है, तो वह इन चीज़ों को देने से बचता है। वह अपनी सुझाव, अपने विचार, अपने जो भी सूचनाएं हैं वे प्रबंधकों को नहीं पहुंचाता है। इससे भी संप्रेषण बाधित होता है। तो उपयुक्त प्रोत्साहनों का अभाव होना भी संप्रेषणों को बाधित करता है, एक अधीनस्थ की पहल को बाधित करने का कार्य करता है। संप्रेषण में सुधार, संप्रेषण की बाधाओं को दूर करने के उपाय। देखिए बच्चों, अभी हमने संप्रेषण की बाधाओं के बारे में जानकारी प्राप्त की, अब हम इनको किस प्रकार दूर किया जा सकता है इसके बारे में देखते हैं। देखिए, संगठनों में प्रभावी संप्रेषण में बाधाएँ अधिक या कम अंश में विद्यमान रहती है। हर संगठन में जो भी ये बाधाएँ हैं वो किसी न किसी तरीके से विद्यमान रहती है। कहीं पर ये बाधाएँ बहुत अधिक विस्तार से लिए हुए होती हैं और कहीं पर ये बहुत कम रूप में देखी जाती हैं, लेकिन हर जगह संप्रेषण में बाधा रहती है। वे संस्थाएँ जो प्रभावपूर्ण संप्रेषण के विकास के लिए उत्सुक होती हैं, उन्हें इन बाधाओं को दूर करने के लिए उपयुक्त उपाय करने चाहिए।
तथा संप्रेषण में सुधार लाकर उसे प्रभावी बनाने का प्रयास करना चाहिए। और जो संगठन प्रभावपूर्ण संप्रेषण का विकास करना चाहते हैं वो सबसे पहले तो इन बाधाओं की पहचान करते हैं कि किस कारण से संप्रेषण में बाधाएं उत्पन्न हो रही हैं, क्या कारक हैं जिनके कारण संप्रेषण बाधित हो सकता है, और फिर उन बाधाओं को दूर करने के उपाय वो करते हैं। संप्रेषण में सुधार लाकर वे प्रभावी संप्रेषण को बढ़ावा देने का कार्य करते हैं। देखिए, प्रबंधक को संप्रेषण में सुधार करने के लिए कुछ उपायों को जानना बहुत जरूरी होता है। क्या उपाय हैं? संप्रेषण करने से पहले विचार या लक्ष्य स्पष्ट करने चाहिए। जब अधिकारी अपने अधीनस्थों के सामने किसी समस्या के बारे में बात कर रहा हो तो उससे पहले उस समस्या के सभी तत्वों के बारे में उसमें जानकारी होनी चाहिए, उसके पास सारी जानकारी उपलब्ध होनी चाहिए। किसी भी समस्या को अधीनस्थों को बताने से पहले अधिकारी को स्वयं ही सभी परिप्रेक्ष्य से समस्या स्पष्ट होनी चाहिए, यानी वह पहले खुद स्पष्ट कर ले समस्या को, उसके बाद ही संप्रेषण करे तो प्रभावी संप्रेषण हो सकता है। संदेश प्राप्तकर्ता की आवश्यकता अनुसार या समझ के अनुसार संप्रेषण करे। देखिए, प्रबंधक को चाहिए कि वह किन लोगों के सामने संप्रेषण कर रहा है इसकी जानकारी रखे और उनकी शिक्षा, उनकी समझ के अनुसार ही वह संप्रेषण का कार्य करे, तो इससे संप्रेषण प्रभावी बनता है। प्रबंधक को अपना संप्रेषण अधीनस्थों की शिक्षा तथा उनकी समझ के स्तर के अनुसार ही व्यवस्थित करना चाहिए। उसे अपने अधीनस्थों की समझ के अनुसार ही व्यवस्थित करके अपना संप्रेषण करना चाहिए। संप्रेषण के पहले अन्य लोगों से भी परामर्श करे। देखिए, जब भी जो अधिकारी है वह संप्रेषण की योजना बनाए तो अधीनस्थों के सुझाव उसे ले लेने चाहिए। इससे जब भी वह संप्रेषण करेगा तो अधीनस्थ उसके द्वारा बताए गए उपायों को अपनाएंगे, उसके द्वारा बताए गए संदेश आदेश को स्वीकार करेंगे। संप्रेषण की योजना में अधीनस्थों की भागीदारी तथा उनका शामिल होना उनकी तत्काल स्वीकृति तथा ऐच्छिक सहयोग प्राप्त करने में सहायक सिद्ध होती है। देखिए, वो तत्काल स्वीकृति प्रदान कर देंगे जो भी आदेश जारी किया जाएगा, जो भी संदेश जारी किया जाएगा, जो भी परिवर्तन होगा उसे वे तत्काल स्वीकार कर लेंगे। और ऐच्छिक सहयोग भी, जो सहयोग एक प्रबंधक चाहता है वह सहयोग भी उसे प्राप्त हो जाएगा। एक अच्छा श्रोता बनिए। देखिए, प्रबंधक को अच्छा वक्ता बनने के साथ-साथ एक अच्छा श्रोता भी बनना चाहिए, क्योंकि समस्या का आधा हल तो बात को अच्छे तरीके से, धैर्यपूर्वक तरीके से सुनने पर ही निकल जाता है। प्रबंधक को एक अच्छा श्रोता होना चाहिए। धैर्यपूर्वक तथा ध्यानपूर्वक सुनने से समस्या का आधा हल स्वतः हो जाता है, समस्या का काफ़ी हल निकाला जा सकता है।
संदेश में प्रयुक्त भाषा शैली तथा उसकी विषय वस्तु के लिए जागरूक रहे। देखिए, एक प्रबंधक को यह चाहिए कि वह जिस भाषा शैली का प्रयोग कर रहा है, जिस प्रयुक्त भाषा को वह काम में ले रहा है, वह अधीनस्थों के समझ में आने जैसी है या नहीं, कहीं उनकी भावनाओं को ठेस पहुंचेगी या नहीं, उसके द्वारा जो भी भाषा बोली जा रही है उससे यदि किसी को ठेस पहुंचती है तो उसका संप्रेषण बाधित हो सकता है। वह जैसे तमिलनाडु राज्य में वह गया और वहाँ पर जाकर वह शुद्ध हिंदी के अंदर वहाँ संदेश प्रसारित कर रहा है, तो वहाँ का जो व्यक्ति मूल निवासी है तमिल क्षेत्र का, वह हिंदी भाषा को अच्छी तरह नहीं समझता, तो इससे संदेश प्रभावित होगा। इसी प्रकार केरल राज्य का कोई व्यक्ति राजस्थान में आकर वहाँ की भाषा में बात करे तो राजस्थान का जो व्यक्ति है जो केरला की भाषा को नहीं समझता है तो वह उसके द्वारा दिए गए संदेश को नहीं समझ पाएगा, इससे संप्रेषण प्रभावित होगा। भाषा का प्रयोग ऐसा होना चाहिए जो संदेश प्राप्तकर्ता को समझ में आए तथा सुनने वाले की भावनाओं को ठेस न पहुंचाए। संदेश ऐसा होना चाहिए जो सुनने वालों को उनकी प्रतिक्रियाएं देने में उत्प्रेरक का कार्य करे। जो सुनने वाला है उनकी प्रतिक्रियाएं वापस प्राप्त हो, इसके लिए प्रेरणा देने वाला संदेश होना चाहिए। ऐसी भाषा का प्रयोग करना चाहिए प्रेषक को। ऐसा संप्रेषण करे जो सुनने वालों के लिए सहायक हो तथा महत्वपूर्ण या मूल्यवान हो। देखिए, जो भी संदेश प्रदान किया जाए प्रबंधकों के द्वारा, वह अधीनस्थों की समझ में आए, उनकी आवश्यकता के अनुसार हो, साथ ही उनके लिए मूल्यवान या महत्वपूर्ण हो, तो वे आसानी से उस संदेश को ग्रहण कर लेंगे और संप्रेषण प्रभावी बनेगा। संदेश प्राप्तकर्ता की अभिरुचियों तथा आवश्यकताओं से प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से संबंधित है तो यह अवश्य प्राप्तकर्ता से उनकी प्रतिक्रिया उत्पन्न करने में सक्षम सिद्ध होगी। आगे है, उपयुक्त प्रतिपुष्टि निश्चित करे। देखिए, प्रेषक व्यक्त या प्रेषित संदेश से संबंधित प्रश्न पूछकर संप्रेषण की सफलता निश्चित कर सकता है। संदेश पहुंचा है या नहीं पहुंचा है, संदेश का सही अर्थ लिया गया है या नहीं लिया गया है, इसके संबंध में जो प्रबंधक होते हैं या संदेश देने वाला होता है उसको प्रश्न पूछकर प्रतिपुष्टि कर लेनी चाहिए, फीडबैक प्राप्त कर लेना चाहिए। संप्रेषण की प्रक्रिया को प्राप्त प्रतिपुष्टि के आधार पर सुधारा जा सकता है ताकि वह अधिक प्रतिक्रियात्मक बन सके। यदि संप्रेषण की प्रक्रिया सही तरीके से हुई है तब तो फीडबैक अच्छा मिल जाएगा, और यदि संदेश बाधित हुआ है कहीं पर भी तो क्या होगा, प्रतिपुष्टि या फीडबैक सही तरीके से नहीं मिल पाएगा और फीडबैक के आधार पर ही आगे भेजे जाने वाले संदेशों को सुधारा जा सकता है।
वर्तमान तथा भविष्य दोनों के लिए संप्रेषण करे। सामान्यतः संप्रेषण की आवश्यकता वर्तमान प्रतिबद्धताओं को पूरा करने के लिए पड़ती है। सामंजस्य बनाए रखने के लिए संप्रेषण करते समय संस्था के भविष्य के लक्ष्यों को भी ध्यान में रखना चाहिए। जो भी प्रबंधक हैं, जो भी संदेश प्रेषक है, उसे यह चाहिए कि वह वर्तमान से संबंधित ही बातों पर ध्यान केंद्रित न करे, वह भविष्य को देखते हुए भी संदेश प्रसारित करे कि भविष्य में इस प्रकार की स्थिति उत्पन्न हो सकती है तो हमें इस प्रकार से कार्य करना है। वह केवल वर्तमान को देखकर ही यदि आदेश प्रसारित करेगा और भविष्य में कोई परिवर्तन हो गया है तो उससे समस्या उत्पन्न हो सकती है। तो संप्रेषण की बाधा को दूर करने के लिए उसे चाहिए कि वह वर्तमान व भविष्य को देखते हुए संदेश प्रसारित करे। संप्रेषण का अनुसरण, नियमित रूप से अधीनस्थों को दिए गए आदेशों का अनुसरण होना तथा उनका पुनरावलोकन होना चाहिए। देखिए, जो आदेश दिए गए हैं उनकी पालना किस स्तर तक हुई है, क्या उसके अनुसार कार्य हो रहा है या नहीं हो रहा, इसको फॉलो अप करना चाहिए। प्रबंधक को चाहिए कि वह जो भी आदेश प्रसारित करे उसको किस स्तर तक उसकी पालना हुई है, किस स्तर तक पालना कर दी गई है, इसका वह अनुसरण करे और उनका पुनरावलोकन भी वह करता रहे। इससे प्रभावी संप्रेषण को बनाया जा सकता है। बच्चों, आज हमने संप्रेषण के अंदर उत्पन्न होने वाली बाधाओं के बारे में जानकारी प्राप्त की, साथ ही प्रभावी संप्रेषण को बनाने के लिए जो बाधाएं होती हैं उनको दूर करने के उपायों पर चर्चा की। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे। धन्यवाद।